संकिर्ण अस्टफलक आकार धारण करसे तो आ त्रणेक अक्षको एना नाम उपर दी जापने समझाये छे कि ये त्रणेक अक्षको अक्षो नी वच्चे गोठवाये ली छे एटले लिगेंड्स वड़े ये बउप प्रभावी थाये ली नाथी एटले यानी शक्ती मां खुब घटा अड़ो थायो छे एटले यानी शक्ती ओची छे जियारे dx2-y2 और dz2 आ बनने ओर्बिटल्स चे ए अक्षो नी उपर गोठवाये ली छे अने अस्ट फलक मां लिगेंड्स बदा अक्षनी उपर आववाना छे एटले आ इजीक अक्षकों मांने dz2 और dz2-y2 लिगेंड्स वड़े बउप प्रभावी थाये ली छे एटले स्वभावईग पने एनी एनर्जी मां एकदम वधारो थवानों छे अने अस्थाई बनवानी छे त्यार पचीनों मुद्धो एमां जोई ए तो the three lower energy orbitals are collectively referred to as t2g जेने आपड़े dxy yz अने dxz तरीके ओलखे छे एने मुलिकान संग्नियाओं मा t2g तरीके ओलखे छे अटले molecular orbital theory नी भाषा मां जो वाद करू तो एने t2g अने eg कक्षको जेने आपड़े dx square minus y square अने dz square कहिये छे एने मुलिकान संग्नियाओं मा एमो theory नी भाषा मां एने eg तरीके आपड़े ओलखे छे अटले आब अधीजी कक्षको जे छे ए अस्ट फलक मां आ प्रकारे विभाजन पामें छे त्यार पची tetrahedral field नी जो वाद करू तो समच चतुश फलक आप screen उपर जो ही शको छो furthermore since the ligand electrons in tetrahedral symmetry are not oriented delay directly towards the d-orbitals the energy splitting will be lower than in the octahedral अपने समझी शक्किया चीए के जेरी ते अस्ट फलक संक्रिण बनतू होतू एमाँ eg कक्षको प्रभावी थाती हती काणके अक्षों नी उपर गोठवायली हती tv screen उपर जो ही शको छो के नियमित चतुश फलक माँ 4-4 ligands अक्षों नी वच्चे गोठवायला चे तो मित्रोत अमें जो ही शको छो ए प्रकारे आप मन अनुमान करी शको छो के आकरूती उपर ती 4-4 ligands अक्षों नी वच्चे आवता होवाती त्यां अक्षों नी वच्चे जे गोठवायली कक्षको छे T2G कक्षको जने आपड़े DXY, DYZ और DXZ कहिए छे तो आ DX टुंक मां कहिए तो T2G कक्षको ए अक्षों नी वच्चे गोठवायली चे अने समचतुस्वलक शेत्रमा लिगेंड्स पन अक्षों नी वच्चे आवाना चे अले स्वाभायक पने जा पने समझाये चे के T2G कक्षको ए खुब वधू प्रभावित बनवानी चे लिगेंड्स कक्षको वड़े लिगेंड्स ना इलेक्ट्रों वड़े आने एटले M नी शक्तिमा एकदम बदारो थासे आने EG कक्षको नी शक्तिमा एकदम घटाडो थ अले स्वाभायक पने ज अपड़े समझी शक्किये चे के अस्ता फलकी एक ख्षको ना डी कक्षको न विभाजन करता T2G आने EG कक्षको मा अथवातो सामचातो उस फलकी एक ख्षको न विभाजन आवलो थाएचे एटले के बिलकुल उल्टु थाएचे जेमा T2G कक्षको जेमनी शक्ती मा घटाडो एटले के खुबज नीचा एनरजी रेवलो पर आ EG कक्षको स्थाई थाएचे एटले जारे पन आपने आवी कोई प्रस्न थाए मगजमा के शामाटे आडी कक्षको न विभाजन अस्ता फलकी एक ख्षेत्र करता चतुश फलकी एक ख्षेत्र मा अवडू थाएचे अत्वा तो बिल्कुल उन्दू आ विभाजन थाएचे त्यारे आपने आनू सोलीशन आप्रकारे लाई शक्किये के भई तियां T2G कक्षको वधू प्रभावी थावा नीचे कार्ण के लिगेंड्स चारे चार लिगेंड्स अक्षोनी वच्चे गोठ अक्षोनी वच्चे गोठवाईली आ T2G होवा थी एलोको वच्चे इंट्रेक्षन एटलू बदू वधार थासे के T2G कक्षको उपर नस्ताने आने इजी कक्षको नीचे नस्ताने गोठवाएचे त्यार पची जो भूमिती निवाद करिए तो टेट्राहेडल कॉम्प्ल अक्षको नो विभाजन बतावेचे टेक्निकली थोडिक शतीना कारणे टेट्राहेडल कॉम्प्लेक्स माँ डीक अक्षको नो विभाजन एव चापपामा आवीचे पांट आप जो ही शको छो फीगर माँ के जे फीगर माँ बतावेचे ए संकीर्ण नो आकार चे स्क्वेर खुबज अगत्यनो ML4 प्रकारना आ संकीर्ण सहोजनोंनी एक अगत्यनी भूमीती धरावतु आ संकीर्ण सहोजन जैने आपडे समतलिय चौरस संकीर्ण कहिए छे अने समतलिय चौरस संकीर्ण मा डीक अक्षकोनू आस्वटिक शित्रमा विभाजन के भी दिते थाई छे ए आप समझी शक्किये छिए खास करीने आपडे थोड़ी कलपना करिये तो नियमित अस्थ फलक जी हतो ए नियमित अस्थ फलक ना डी जैड स्क्वेर एटले के जैड अक्ष उपर ना जो बे लिगेंड लिगेंड्स ने क्रमा शह आपडे खुबज दूर ना अंतरे लई जी एटले डी एक स्क्वेर माईनस वाई स्क्वेर उपर नी चार लॉब अने एनी साथे चार लिगेंड्स अटेस तहिला चैड अने दी जैड स्क्वेर कखशक जेछे एनी शक्ती माँ एक्दम घटाड हो था perspective में एक्दम घटाड हो था अने आ प्रकारे जोईए तो स्क्वेर प्लेनर एटले के सम्तलिये चौरस संकेणों मा पण आपणे आप्रकारे डी कक्षकोनु विभाजन स्वटी कक्षेत्र सिद्धान्त ना अधारे समझी शक्किये छे हवे पची size of the gap डी कक्षकोनु जी आ विभाजन थोई इविभाजन ने आपणे कया नाम थी के वी रिते अने कैम करी ने समझी शक्किये एनी थोड़ी आपणे हवे पची नी स्लाइडों मा चर्चा करी लेए तो the size of the gap डील्टा between two or more sets of orbital depends on several factors डील्टा जेछे इक घणामदा factors उपर आधार राखेचे डील्टा ने आपणे स्वटी कक्षेत्र विभाजन पैरामिटर तरीकिये ओलखेचे इनक्लूडिंग दी लिगेंट्स and geometry of the complex संकिर्ण स्ववजन नी जे भूमी ती छे आवा संकिर्ण स्ववजन मा डी कक्षकों नो जी विभाजन थाए छे आने हवे पची आपणे मित्रों डेल्टा तरीकिये ओलखेचे अने ए डेल्टा जे छे ए डेल्टा नो आधार सेनी उपर छे तो एवा जुदा जुदा परी बढ़ो आपणे हवे पची थोड़ाक चर्ची श्यू some ligands always produce a small value of delta while other always gives a large splitting तो डी कक्षकों नो जी आ विभाजन चे ए विभाजन ने आपणे स्वटिक कक्षेत्र विभाजन पैरामिटर डेल्टा द्वारा दर्शावी शक्के चे अने आ डेल्टा नो मुख्य आधार चे ए एवो चे के एव शु थाए तो डेल्टा वधु मले अने एव शु थाए तो आपणे डेल्टा नो मुल्य ओचु मले तो मित्रो एना घणाबदा परीबढ़ो चे डेल्टा ना मुल्यने आधार करता घणाबदा परीबढ़ो चे एमानू एक परीबढ़ अगत्यनू होई तो आ चे केवी लिगैंड नो प्रकार के हो चे संकिर्ण संयोजन जे बने छे एमा धातू संकिर्ण साथे जोडायल भातू साथे के elynदरीए धातू साथे जोडायल लिगेंड चे एक किवा प्रकार मोंचे ए प्रबन लिगैंड छे तो दीक अक्षकों नो विभाजन वदु थाषे, तो डेल्टा नो मुल्य आपनने तो आवे लेक्ट्रां प्रम्र्मां प्रकरण से क्यन्य को बिरुदाई ने जो पुदाएला चे तो डेल्टा नू मुल्य ओछु मल से कया निर्बल लिगेंट्स जोडा से तो आपने आज फतिक शेत्र विभाजन पैरामिटर डेल्टा नू बहु ओछु मुल्य मल से अने CFT मां D कक्षकों नू विभाजन खुबज ओछु थहलू मालूम पड़े चे जे आपने आ स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज द्वारा जानी शक्ये चे तो आपने आपने आ बधा कारणों जानवा मले के D कक्षकों ना विभाजन पैरामिटर ने असर करता परिबड़ो काया काया The Spectrochemical Series मैं कहीं हैं के Spectrochemical Series एक इभी वस्तू छे इट इन एंपिरिकली डिराउड लिस्ट अफ दी लिगेंट्स ओडर्ड बाई दी साइज अफ दी स्प्लेटिंग डिल्टा दाट दे प्रोड्यूस दे प्रोड्यूस देल्टा तु लास डिल्टा एना माटे आपने नेक्स लिगेंट्स देल्ड तो मित्रो शरू अतना जी लिगेंट्स चे व्याय डिपिएंट्स …… काण के CN जे चे ए डीक अक्षकों नू विबाजन खुब वधू प्रमाण मा करेचे अच्या हजी पन थुड़ुक एलेप्टी मा अपणे थुड़ुक डीप मा जो डोक्यू करीए तो आपने खबर पड़े के शा माटे CN एउ डीक अक्षकों नू विबाजन वधू करीचे तो एनी पासे केटली केवी खाशी हतो छे जे धातू साथे बैक बांडिंग वधू प्रमाण मा करी शके छे धातू साथे बैक बांडिंग थवाती धातू साथे ना बंदने एटलो बदों प्रबल अने मजबूत बनावी शके छे के जे प्रबल लीगेंड नी व्याख्या तो एना फ़ल्स वरूपे आने जो डिकक्षकोंनु विभाजन ओचु थायलू होय तो एना फ़ल्स वरूपे आपने जुदी-जुदी प्रकार ना संकेणों जने हवे पचिनी स्लाइडों मा अपड़े high-spin संकेणों अने low-spin संकेणों एटले के गुरू-spin संकेणों अने लगू स्पिन संक्रिणों तरीके उलख्वाना चीए अने समझवानों प्रयत न करवाना चीए हवे पचिनी स्लाइडों मा एवा जुदा जुदा प्रकारना संक्रिण संयों जोनों आपने प्राप्त थाये चे तो आ स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज ना अधारे आपने हाई स्पिन और लो स्पिन संक्रिणों समझवानों थोड़ों जो प्रयत न करिए तो हवे पचिनी स्लाइड नी जो उँवाद करू तो स्प्लिटिंग ओप दडी ओर्बिटल्स दडी सबसेल इन ओक्ट्राइडल कॉम्पलेक्स मित्रो आप हवे पचिनी स्लाइड मा जो आना चो के कोबाल्ट प्लस 3 नी वाद करिए जो टीवी स्क्रीन उपर आप जोता हो तो कोबाल्ट प्लस 3 आयां चे एक गैस फेज मां मुक्त धातू आयां चे औने मुक्त धातू आयां जो सी यो प्लस 300 रूपे होए आप जो ही शको चो टीटू जी मा जो 6 लिगेंट गोठवाए तो त्रणे टीटू जी मा बे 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 एम करी औने 6 इलेक्ट्रोंस आ प्रकारे गोठवाए ला चे ज्यारे ईजी कख शको बिल्कुल खाली चे पण आउ काया किस्सा मा बने मित्रों मैं आगर वाद करी स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज नी जो स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज प्रमाने जो ये तो धातू आयन एटले के कोबाल्ट 3 साथे जोड़ाए लिगेंड्स जो सी एन जेवा प्रबल लिगेंड्स जोड़ाएला हसे तो आप बाजू मा डेल्टा जोई शको चो एटल्टा नू मुल्य खुबजवदू हसे डेल्टा नू मुल्य जो खुबजवदू होय तो स्वाभाविक पने ज आपने हवे पचीनी डेल्टा जेचे विभाजन पैरामीटर डेल्टा एना करता खुबज ओच हुझे अने मीत्रों आपने खास जाने येचे आपने रसायन विग्णान जो थोड़ुक डीपमा समझता हो ये ने मुड़ुभुद पायाना सिद्धान तो आपने खबर हो ये तो इलेक्ट्रों ने वदू शक्ति आप भी पड़े एउँ कोई कारिय आपने करता ना थी एटला के ओच्छा ओची शक्ति आपवा थी जे काम अनुकुल थत्व होय एटला के पेरिंग एनर्जी जो ओच्छी होय तो ए आ प्रणाली जड़पती प्रक्रिया कर से एटला के पेरिंग एनर्जी ये किस्सा माँ डेल्टा करता ओची हसे, एक इस्सा माँ ओची शक्ती ये टीटू जी कक्षकों माँ इलेक्ट्रोन युगमित थवानो प्रयत्न वधू करेछे, एटले के प्रणाली माँ टीटू जी कक्षकों माँ बधाज इलेक्ट्रोन युगमित थाए, तो आपनने लग पीन संकेन आप्रकारे प्राप्त थाएचे। हवे पचिनी स्लाइड मा जो ये तो, the splitting of the d orbitals is an octahedal field is delta O. अस्त फलकी क्षेत्र मां d कक्षकोना आ विभाजन पैरामेटर ने आपडे delta oct तरीके पन उलकिये चे, क्षेत्र मां जो ये तो, so, delta O for octahedal complex and delta T for tetrahedal complexes. So, the splitting of the d orbitals in an octahedal field is delta O, the 3 T2G orbitals are stabilized relative to the bary center by 2 upon 5 delta O and the EG orbitals are destabilized by 3 upon 5 delta O. एटले के मूल शक्ती सपाटी जे हती bary center नी, एटले के गोलियक शेत्र नी सपाटी करता मूल शक्ती सपाटी करता जे EG कक्षकों छे, एनी शक्ती मां वधारों थाएचे औने एनू stabilized जे थाएचे, ए स्थाइत्व जेचे, ए 2 upon 5 plus 2 upon 5 delta O जेटलू रहेचे, एटले एनी CFC नू मूले 2 upon 5 जेटलू छे, जयरे T2G कक्षकों छे, EG कक्षकों छे, ए EG कक्षकों छे एनू, ए अस्थाई थाएचे आपनने 3 upon 5 delta O जेटला डिल्टा ना मूल्ले आगल। एटले के T2G कक्षकों वदू स्थाई चे, जेनी पासे ओची शक्ती ए स्थाई थाएली चे, और EG कक्षकों छे, अस्थाई बंती होवा थी, ए D स्थाई बंती होवा थी, ए D स्थाई थाएली चे, प्लस 3 upon 5 delta O जेटला मूल्ले। हवे आप जोई शकोचो, D orbitals क्रिस्टल फिल्ड नी अंदर जारे आ स्थाई कक्षेत्र मां D कक्षकों विभाजन थाएचे, और 5 D कक्षकों पूतानी सम्षक्ति एता गुमावी, और 2 जुथ मां वेंचाई जाएचे, जेमाने ओची शक्ति सपाटी एस थाई थाईली कक्षकों छे, Dxy, Dyz, और Dxz, ए आप फिगर मां जोई शकों छो, टीवी नी स्क्रीन उपर, Dyz बताविली छे मैं, Dxy बताविली छे, और Dxz बताविली छे, आप स्क्रीन उपर खुब सरस रिते जोई शकों छो, और अनुमान पन करी शकों छो, कि आ तमाम कक्षकों ने आपड़े, जेने आपड़े T2G तरीके ओलखिये छे, ए बन्ने कक्षकों नो आ सेट छे, जेमा आप जोई शकों छो, कि इजी कक्षकों बन्ने प्रकार नी इजी कक्षकों ना कूल मली अने छे छो, लॉब अक्षों नी उपर गोठवाएला छे, एटले जो संक्रीन अस्ट फलक बन्चे, तो नीचे बतावेली छे, ए डी जेट स्क्वेर अने डी अक्षकों माइनस वाई स्क्वेर कक्षकों अक्ष उपर प्रभावी बन्वानी छे, अने जो टेट्राहेडल संक्रीन बन्चे, तो उपर नी आकुरूतीमा आप जोई शकों छो, तो टीटू जीक अक्षकों वधू प्रभावी बन्चे काण के एक अक्षकों अक्षों नी वच्चे गोठवाई ली छे, स्प्लिटिंग अप दी सबसेल इन अक्ट्राहेडल कोडिनेशन, तो में जोई शकों छो, संकिर्ण संयों जोनों, जैले अस्ट फलक की संकिर्ण संयों जोनों बनावे छे, अस्ट फलक आकार मां जारे गोठवाई छे त्यारे, टीटू जीनों सेट आप जोई शकों छो, बीजा छेडा उपर आप ईजीनों सेट जोई शकों छो, अने बनने पेलो अने त्रीजो बनने सेट मां सारी ते जोई शको चो के पहला सेट मां T2G सेट बतावे लोचे एमा कक्षको जेचे A, D, Y, Z कक्षक बतावे लीचे जे अक्षोनी वच्चे गोटवाई लीचे